नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ BSSC 1ST INTER LEVEL EXAM से संबंधित पंचायती राज विभाग के पद पंचायत सचिव के संबंध में। इसके पहले मैं एक पार्ट वन वीडियो जो इससे संबंधित है उसमें फिजिकल के जो क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उनकी संख्या संभवतः उन चार हज़ार नौ सौ है। एक कैंडिडेट ने आज मुझे आज सूचना दी। मैं ये बतलाऊं कि पंचायत सचिव के रिक्त पदों की संख्या तीन हज़ार एक सौ इकसठ है, जिसकी नियुक्ति की कार्रवाई चल रही है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा। संबंधित विज्ञापन की श्रेणी बी के पद पर यह क्रमांक पाँच पर है और मुख्य परीक्षा के लिए जो फॉर्म भरा गया है उसमें इस पद का कोड नौ है, नाइन है। इस पद के लिए शैक्षणिक योग्यता जो है, जिसे विहित योग्यता कहेंगे, वो है इंटर, वो है इंटर और वांछनीय योग्यता के रूप में इसमें अंकित है कंप्यूटर पर टंकन तथा एमएस ऑफिस का ज्ञान। विज्ञान के विज्ञापन के बिंदु दो में उल्लिखित है कि मुख्य परीक्षा में प्राप्तांक, तैयार सामान्य मेधा सूची, अभ्यर्थियों द्वारा दिए गए विकल्प, शैक्षणिक योग्यता एवं अन्य शर्तों पात्रता के आधार पर सेवा का आवंटन किया जाएगा। स्पष्ट है कि बहुत से कैंडिडेट्स के मन में यह दुविधा है कि अन्य शर्त और पात्रता की जो चर्चा की गई है उसका मतलब होगा कि तकनीकी और वांछनीय योग्यता तथा इसके आधार पर मेधा सूची क्रमांक और पद विकल्प के आधार पर जो कैंडिडेट पंचायत सचिव पद के लिए स्थान पाने योग्य होंगे, परंतु यदि वे आयोग द्वारा आयोजित कंप्यूटर पर टंकन तथा एमएस ऑफिस के ज्ञान संबंधी परीक्षा और टेस्ट जो भी कहिए उसमें क्वालिफाई नहीं करते हैं तो उन्हें इस पद के लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। इस तरह की क्वेरी दर्जनों कैंडिडेट्स ने की है और तो मैंने उन लोगों से कहा कि आप इससे संबंधित जो नियमावली है वो भी मुझे आप दीजिए। तो कई कैंडिडेट्स ने मेरे व्हाट्सएप पर नियमावली उपलब्ध कराई जो वर्ष दो दो हज़ार ग्यारह की है, जो पंचायत सचिव की नियुक्ति अधिकार और कर्तव्य से संबंधित है। इसमें नियम दो में वर्णित है कि जो भी पंचायत सेवक अब तक हैं वे पंचायत सचिव के रूप में पंचायतों में नियुक्त किए जाएंगे। और इस नियमावली के नियम तीन का प्रावधान है कि ग्राम पंचायत के सिक्स शेष रिक्त पदों पर इस नियमावली के प्रावधानों के अधीन नियुक्ति की जा सकेगी। अब नियम क्या है, इसे हम आगे देखते हैं। ये नियम चार, जिसका उपनियम तीन को कहता है कि आवश्यक अर्हता सरकार से मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थान से उच्चतर माध्यमिक ऑब्लिक इंटरमीडिएट ऑब्लिक समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना होगा। और नियम चार, उपनियम चार के अनुसार वांछनीय अर्हता, वो है विहित अर्हता जो एकदम अनिवार्य है। और वांछनीय अर्हता कहता है कि कंप्यूटर संचालन यथा कंप्यूटर पर टंकन तथा एमएस ऑफिस का ज्ञान, ऐसे आवेदक भी इसी में लिखा हुआ है जो आयोग द्वारा खुली प्रतियोगिता में भाग लेने के समय कंप्यूटर संचालन का ज्ञान नहीं रखते हों पर विहित अर्हता प्राप्त हों, अर्थात विहित अर्हता का क्या मतलब है कि इंटर वो अवश्य हों, वे परीक्षा में भाग ले सकेंगे, मतलब वांछनीय अर्हता नहीं भी रखते हैं तो। परंतु नियम पाँच के अधीन इसी में आगे लिखता है कि नियम पाँच के अधीन विहित परिवीक्षा अवधि, इसका मतलब होता है प्रोबेशन पीरियड के दौरान सामान्य प्रशासन विभाग की अधिसूचना संख्या 1609 दिनांक चौबीस पाँच दो हज़ार ग्यारह द्वारा यथानियत वांछनीय अर्हता प्राप्त करनी होगी। वांछनीय अर्हता प्राप्त करनी होगा मतलब कि उस प्रोबेशन पीरियड में उन्हें कंप्यूटर टाइपिंग और एमएस ज्ञान का जो है उसको पास करना होगा, अन्यथा उनकी सेवाएं संपुष्ट नहीं की जाएगी और सेवाएं समाप्त कर दी जाएगी। स्पष्टता यह है कि वांछनीय अर्हता का मतलब ही होगा कंप्यूटर टाइपिंग और एमएस ऑफिस का ज्ञान, ये उन्हें प्रोबेशन पीरियड में पास करना होगा। नियम पाँच के अनुसार एकदम स्पष्ट आगे ये लिखा हुआ है कि प्रोबेशन पीरियड दो वर्षों की होगी। इसी इस अवधि में इनको तीन चीज करना है कि वांछनीय अर्हता भी प्राप्त करनी होगी, प्रशिक्षण भी प्राप्त करना होगा और विभागीय परीक्षा जो होगी वो इनको पास करना होगा। मैंने अब तक जिन तथ्यों की चर्चा की है इसमें बहुत स्पष्ट है। मैं समझता हूं कि इसके आधार पर जो नियमावली है पंचायती राज विभाग की पंचायत सचिव के नियुक्ति से संबंधित, इसके जो बिहार का गजट संख्या 323 दिनांक सात सात दो हज़ार ग्यारह का है, उस अवधि तो उस तिथि और आयोग का जो विज्ञापन निकला है zero six zero six zero one one four, उसके प्रकाशन की तिथि के बीच यदि पंचायती राज विभाग ने वांछनीय अर्हता नियम चार के उपनियम चार में कोई संशोधन नहीं किया है तो वैसे सभी कैंडिडेट्स, मैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं जो मान रहा हूँ कि वैसे सभी कैंडिडेट्स जो मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंक के आधार पर मेधाक्रम, पदवार प्राथमिकता क्रम और एप्लीकेबल मेरिटोरियस रिजर्व कैटेगरी के आलोक में पंचायत सचिव पद आवंटन के योग्य हैं तो उन्हें यह पद आवंटित किया जाना चाहिए, भले ही वे वांछनीय योग्यता संबंधी कंप्यूटर टाइपिंग और एमएस ऑफिस का ज्ञान संबंधी आयोग द्वारा आयोजित एग्जाम में अपीयर नहीं हुए हों अथवा अगर अपीयर हुए हों तो उसमें वो क्वालिफाई नहीं किए हों, नहीं करेंगे। पंचायती राज विभाग के इस पद हेतु जो अनुशंसा भेजी जाएगी, इसका मेरा मानना है कि अगर अपीयर नहीं हुए या पास नहीं किए तब भी जो अनुशंसा सूची तैयार हो उसमें जो आवंटन मिलता है उस तीन आधार पे तो उनको पद मिलना चाहिए। लेकिन जो पंचायत जो अनुशंसा सूची जाए विभाग को, उसमें यह स्पष्ट दर्ज होना चाहिए ऐसे कैंडिडेट्स के विरुद्ध जो पास नहीं किए अपीयर होने के बाद भी तो और या अपीयर नहीं हुए, उनके जो रोल नंबर और नाम होंगे उनके सामने रिमार्क्स कॉलम में अंकित किया जाना चाहिए कि इनकी अनुशंसा इस शर्त के साथ की जाती है कि जो नियम है उसके आधार पर प्रोबेशन पीरियड में इन्हें ये पास करना होगा। एक भारतीय नागरिक के रूप में मेरा विनम्र अनुरोध है आयोग से कि इन नियमों के आलोक में, इन तथ्यों के आलोक में अधियाची विभाग पंचायती राज, नोडल विभाग सामान्य प्रशासन विभाग तथा विधि विभाग का भी परामर्श आवश्यकता अनुसार प्राप्त करने की कार्रवाई की जा सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो निश्चित रूप से इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब अब तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को ज़रूर टच करेंगे ताकि आने वाला जो भी वीडियो हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप मैं अगला वीडियो फिर महत्वपूर्ण तकनीकी बिंदुओं पर जारी करूंगा जल्द ही। आप सभी लोगों के लिए शुभकामना कि आप सुरक्षित रहें। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।